हेलो दोस्तों, आप सभी का CTR extension NILOKHERI में स्वागत है। तो दोस्तों, हमने अब तक काफ़ी सारे कोड्स को सीखा है। हमने सीखा है कि कैसे सब प्रोग्राम बनाया जाए। तो आज हम सीखेंगे कि हम जो भी हमने सभी कोड्स किए हैं, जैसे G zero one, G zero two, three और बहुत सारे कोड किए हैं, तो इन सभी का इकट्ठा इस्तेमाल कैसे किया जाए, तो यही हम आज सीखेंगे। और दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना, इससे ही आपको पूरा समझ में आएगा और इस वीडियो को आखिर तक देखते रहना। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने एक ऑटो कैड में एक ड्राइंग तैयार की है जो रेड लाइन से शो कर रहा है। ये हमारी प्रोफाइल है, हम इसको कट करेंगे और मैंने इसके अंदर कोऑर्डिनेट्स भी शो किए हैं, एक्स वाई की वैल्यूज़ जो भी हैं हमारी सभी वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट किया गया है। तो इसका सबसे पहले हम सब प्रोग्राम बनाएंगे, उसके बाद मेन प्रोग्राम। तो आइए चलते हैं सब प्रोग्राम कैसे बनाया जाए। तो पिछली वीडियो में आपने देखा ही होगा सब प्रोग्राम कैसे बनाया जाता है। तो अब हम पहले सब प्रोग्राम ड्रॉ करेंगे। उसके लिए हम एंटर कर रहे हैं ओ और प्रोग्राम का नंबर हम 48 लेके चल रहे हैं, 48। और इसके बाद हम क्या करते हैं, जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देखा होगा G ninety one incremental dimension लेके चलते हैं हम, और उसके बाद G01 ये क्यों लेके चलते हैं ये मैंने पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया है, दोबारा बता रहा हूँ। इससे हम जिस भी हम पोजीशन पर होते हैं उसको हम ओरिजिन लेके चलते हैं। इसको इंक्रीमेंटल डायमेंशन भी कहा जाता है, इंक्रीमेंटल प्रोग्रामिंग भी कहा जाता है और ऑटोकैड में इसको रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम भी बोलते हैं हम। आप पिछली वीडियो को देख लीजिएगा, उससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और इसके बाद हम फीड डाल सकते हैं। इसके बाद हम जी नाइन्टी का यूज़ करते हैं। ये होता है एब्सोल्यूट डायमेंशंस के लिए। हम सभी जो भी हमारी प्रोफाइल कटिंग है उसमें हम एब्सोल्यूट डायमेंशन का यूज़ करेंगे। हम इसको शुरू कर रहे हैं इस पॉइंट से ज़ीरो कोमा ट्वेंटी, यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। वैसे कहीं से भी कर सकते हैं, जहाँ से भी हम चाहें। इस पॉइंट से, हर किसी भी पॉइंट से हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं। ज़ीरो कोमा ट्वेंटी पर हम से हम शुरू कर रहे हैं कटिंग। तो हमारा x रहेगा ज़ीरो, y रहेगा ट्वेंटी, और यहाँ पे मैं थोड़ी फीड बढ़ा रहा हूँ। अब इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट कोऑर्डिनेट होगा हमारा नाइन्टी फिफ्टी। सिमिलरली ये सभी कोऑर्डिनेट्स हम इसके अंदर डाल रहे हैं। X ninety, वाई हमारा था, सॉरी वाई ट्वेंटी, वाई हमारा ट्वेंटी है। चलिए इसको अभी ठीक कर लेते हैं। वाई हमारा यहाँ पे ट्वेंटी है क्योंकि ये डायमेंशन शो की गई है, डायमेंशन शो कर रही है वाई कितना है हमारा ट्वेंटी। और एक्स क्या है हमारा, एक्स भी हमने यहाँ पर गलत लिखा है, तो एक्स है twenty three point five four, तो एक्स है हमारा twenty three point five four, twenty three point five four और वाई है हमारा ट्वेंटी। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा एक्स है नाइन्टी और वाई है हमारा फिफ्टी। अब इसके बाद दोबारा एक्स, हम्म, सॉरी, तो देखो यहाँ तक हम चले हैं लीनियर इंटरपोलेशन से, इसलिए हम G01 का यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, हम सर्कुलर इंटरपोलेशन का यूज़ करेंगे, लेकिन हम किस तरफ घूम रहे हैं, हम एंटी क्लॉकवाइज। तो एंटी क्लॉकवाइज के लिए क्या लगता है, G03, और ये 180 डिग्री से ज़्यादा है तो हम दो बारी में इसको काटेंगे, क्योंकि हमने पहले देखा है कि 180 डिग्री तक ही मैक्सिमम एक बारी में ब्लॉक रीड कर सकता है। तो पहले हम यहाँ पे रुकेंगे, फिर यहाँ पर। तो यहाँ पर जाने के लिए हम यूज़ करेंगे G03 और ये डेस्टिनेशन पॉइंट्स हो गए और रेडियस हो गया हमारा फोर्टी। हम्म, तो हम क्या यूज़ करेंगे, G03 और रेडियस डाल रहे हैं हम फोर्टी, एंटर। सिमिलरली उसके बाद अब ये बात ध्यान रखना कि पहले हमने लीनियर इंटरपोलेशन में G01 यूज़ किया है, फिर उसके बाद नेक्स्ट में G03, और अब दोबारा G03 use करना है हमें, क्योंकि आगे बढ़ना है हमें, आगे, आगे हमें नेक्स्ट eighty comma twenty three point five four तक काटना है। ये कंप्लीट जो भी हमारे पास ये आर्क है इसको कंप्लीट काटना है। तो उसके लिए हम नेक्स्ट कोड यूज़ करेंगे। हम यहाँ पे G03 भी यूज़ कर सकते हैं और इसके बिना भी ये काटेगा, क्योंकि ये नेक्स्ट लाइन एज टी करेगा रीड कि उसके अंदर G03 का ही यूज़ हुआ है। तो हम डायरेक्ट भी इसको डाल सकते हैं। एक्स हमारा है twenty three point five four और वाई है हमारा एट्टी, रेडियस है फोर्टी, तो उसको सिंपल भी ये रीड करेगा। अब इसके बाद हम जा रहे हैं सीधा यहाँ पर, तो यहाँ पर हमें G01 डालना ही पड़ेगा। तो हम लीनियर इंटरपोलेशन के लिए डालते हैं G01। कहाँ तक जा रहे हैं हम, एक्स ज़ीरो वाई एटी तक। अब एम नाइन्टी नाइन से हम इसको क्लोज कर सकते हैं, जैसे कि आपको पता ही होगा। अब इसके बाद हम ऑटो से अपना प्रोफाइल चेक कर सकते हैं। प्रोफाइल हमारी बिल्कुल ओके है। और लास्ट में एक और चीज़ हमारी रह चुकी है, दोबारा एडिट मोड में जाएंगे हम। उसके बाद हमें दोबारा एक्स ज़ीरो वाई ट्वेंटी पर जाना था, यानी जो आप रेड लाइन देख सकते हो यहाँ से कंप्लीट किया हमने, एक्स ज़ीरो वाई एट्टी पर गए, फिर दोबारा से एक्स ज़ीरो, क्योंकि रेड लाइन यहाँ पर भी है, इस कंप्लीट को हमें काटना है। तो हम प्रोफाइल अपनी ड्रॉ कर चुके हैं और इसके लिए प्रोग्राम बना चुके हैं, सब प्रोग्राम। और इसके बाद हम बनाएंगे मेन प्रोग्राम। उसके लिए नंबर डाल रहा हूँ मैं 49। सबसे पहले हम सेफ साइकिल लेके चलते हैं, उसके अंदर कुछ कोड डालते हैं। ये मैं पिछली वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ इन कोड्स का मीनिंग, इन सभी कोड्स का मीनिंग और ये क्यों डाला जाता है। अब इसके बाद हम टूल लेंगे, वर्क को कोऑर्डिनेट सिस्टम लेके चलेंगे और हम अपने स्पिंडल को रोटेट कराएंगे। स्टेप टू स्टेप ये चलता है। और इसके बाद हम रैपिड ट्रैवल लेंगे। रैपिड ट्रैवल सेम जहाँ से हमने पिछले प्रोग्राम को शुरू किया था वो सेम वैल्यूज़ होंगी हमारी एक्स ज़ीरो वाई ट्वेंटी से, जैसे कि हमने वहाँ से पे शुरू किया था। मैं इसको वन एम एम हाइट पर रोक रहा हूँ, या इससे थोड़ा ज़्यादा ले लेते हैं हम, फाइव एम एम पर हम इसको रोक रहे हैं। उसके बाद हम जेड ज़ीरो पर इसको रोक रहे हैं। फीड होगी हमारी, फीड मैं कम ही रख रहा हूँ, अराउंड हंड्रेड की हम फीड लेके चल रहे हैं ताकि हमारा टूल स्ट्राइक ना करें। और डेप्थ ऑफ कट हम उसको जी नाइन्टी वन इंक्रीमेंटल में हम दे ही चुके हैं। अब यहाँ पे हमें कॉल करना है जो हमने सब प्रोग्राम ड्रॉ की, सॉरी वो जो बनाया था हमने सब प्रोग्राम, वो एम नाइन्टी एट से वो कॉल होगा। इसको कहते हैं सब प्रोग्राम कॉल। एम नाइन्टी नाइन्टी एट के बाद हम पी एंटर करेंगे और कितने टाइम्स हमें उसको चलाना है। जैसे पॉइंट फाइव का कट था, हम इसको दो एम एम काट रहे हैं तो हम इसको, इसको हमें चार बार चलाना पड़ेगा, तो हम इसको ज़ीरो फोर, इसको दो बार चला रहे हैं, फिर डबल ज़ीरो और हमारा वैल्यू थी फोर्टी एट जो हमारा प्रोग्राम था। अब उसके बाद जी ज़ीरो ज़ीरो हम उसको फिफ्टी एम एम की हाइट पे उठा, उठा रहे हैं टूल को। एम थर्टी पर हमारा प्रोग्राम का एंड होगा। अब इसके बाद ऑटो करके देखते हैं हमारे प्रोग्राम में कोई मिस्टेक है नहीं। हमारा प्रोग्राम बिल्कुल ओके है, इसने कोई भी एरर नहीं शो किया है। अब इसके बाद, इसके बाद हम चलते हैं हम्म मशीन ऑपरेशन में और टूल लगाते हैं हम अपनी मैगजीन पर। मैगजीन पर हमने टूल लगाया है और इसने शो कर दिया। ऑफसेट करना मैंने पिछली वीडियोस में बताया है हम कैसे मशीन को ऑफसेट करते हैं। आप उस वीडियो को एक बार देख लेना, इससे आपको पता लगेगा कि इसको मशीन को कैसे ऑफसेट किया जाता है, कैसे ओरिजिन को स्पेसिफाई किया जाता है। अब इसके बाद हम रेफरेंस करेंगे, जेड वाई रेफरेंस की जेड और जेड प्रेस करेंगे, वाई प्रेस करेंगे, एक्स प्रेस करेंगे। इसके बाद डायरेक्ट हम प्रोग्राम को चला सकते हैं। उसने देखो टूल को चेंज किया एटीसी से और इसके बाद इसने इसको काट दिया। हम थोड़ा इसको जूम कर कर भी देख सकते हैं। हम्म ये फोर टाइम्स चला और थोड़ा जूम करते हैं इसको। ये रही हमारी प्रोफाइल कटिंग। आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें।